कोटा रक्षिन नगर निगम में महापूर राजीव अगरवाल ने सफाई करमचारियों के उपस्तिती को लेकर के बड़ा गड़-बड़ ज्वाला उजवागर किया है आज महापूर राजीव अगरवाल ने बार नियंतर्ण में लगे सफाई करमचारियों की उपस्तती का ओचक निरक्षन किया और मोधी कोलेश के नाले की सफाई के लिए पास पांच लेबर की डिमांड भी की वहीं पर महापूर राजीव अगरवाल और निगम के एचो भुवनेश नावरिया सुबह साड़े नो बजे मोगे पर पहुंचे लेकिन कोई लेबर वहाँ पर नहीं थी उसके बाद जब रजिस्टर की जांच की गई तो उसमें 17 सफाई करमचोरियों की जगर 15 करमचारी की ही एंट्री थी मोगे पर सिर्फ साथ सफाई करमचारी की काम करते वे मिले सूचना के बाद में उपायुक्त महाविर सिंग से सो दिया एचोर रिचा गोतम मोके पर पहुंची वहीं पर उपस्तिती में इस गडबर जाले के उजागर होने के बाद लापरवा करमचारी के खलाव कारवाई शुरू कर दी गई है जिन्होंने बीच में काम छोड़ के चले गए या अनुपस्तित चल रहे बिना सूच रहे उनके विरुद नियमानुसार कानूनिकारवाई की जाएगी और आगे इसी द्यान रखा जाएगी कोशिश की जाएगी करमचारी समय पर आकर के अपना कारे करें 17 लेबर का आदेश है उसमें से एक लेबर का इस्तंत्रन हो गया रईष्टर में 15 लेबर ही चड़ी हुई है तो इससे ये साब जाईर है कि स्पेक्टर CSI कितना घालमेल कर रहे हैं आज उसी की सारी जाँच कर रहे है और जो भी करमचारी इसमें दोशी होगा चाहिए वो इस्पेक्टर हो या CSI उनको आज 17 सीची का नोटिस दिया जाएगा जो करमचारी अनुप्रिस्टित है उनको भी आज 17 सीची का नोटिस दिया जाएगा सभी अधिकारियों के हम बुला लिया है पहली बात तो एक करमचारी का तो नाम ही रेइस्टर में चड़ावा नहीं है जो रेइस्टर मिला है हमें 16 करमचारी का उसमें नाम होना चाहिए 15 ही चड़े हुए उसके अलावा 15 में से 7 करमचारी उपस्तित हैं आठ करमचारी उसमें से गायव है जिनकी किसी की एपसंट लग रही है किसी की परेजन लग रही है सारा आज चेक कर रहे हैं और आप यह मोनिटरिंग दोनों एचो को दी जाएगी सब करमचारियों को नगर निगम में बुला जाएगा मही से इनका डिस्ट्रिबुशन क्या जाएगा